Hello friends, I welcome you to my channel VBA EDUCATION. तो आज हम लोग पढ़ेंगे chapter number one class eight के NCERT साइंस का, जो कि क्रॉप प्रोडक्शन और मैनेजमेंट, यानी कि फसलों का उत्पादन कैसे होता है और उनमें क्या-क्या चीज़ें यूज़ की जाती हैं और क-, कैसे कैसे तरीके होते हैं, इस, इस चीज़ के बारे में हमारा ये चैप्टर बताएगा। तो विदाउट फर्दर अडू शुरू करते हैं। तो ये जो लड़का और लड़की हैं, पहेली और बूझो, जो दोनों अंकल के घर गए हैं अपने, इन्होंने वो इनके अंकल जो है फार्मर है, तो इन्होंने बहुत सारे टूल्स देखे उनके घर पे। कौन कौन से टूल देखे? तो खुरपी देखी, सिकल देखा, शवल देखा, प्लॉ देखे और बहुत सारे टूल्स देखे जब फ़ील्ड में उनके गए थे। तो, तो कि जो लड़का है, जो लड़का है बूझो, ये पूछता है I want to know where and how we use this tools. वो जानना चाहता है कि ये टूल्स कहाँ यूज़ किए जाते हैं। अब, अब ये चैप्टर हमें क्या बताता है, इसके बारे में हम लोग जानते हैं। We have learned that all living organisms, कि चैप्टर हमें क्या बता रहा है कि सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स को क्या चाहिए? फूड चाहिए, रिक्वायर फूड। प्लांट तो खुद से बना सकते हैं। Can you recall green plant synthesize their own food? Photosynthesis के द्वारा करते हैं, सबको पता है। Animals like humans can not make their own food, क्योंकि हम लोग जो हैं ऑटोट्रॉफ्स नहीं हैं, हम लोग हेटेरोट्रॉफ की कैटेगरी में आते हैं। हम एनिमल्स खुद के फूड नहीं बना सकते सनलाइट वगैरह से। They take it from plants. Where do an animals take food from? Animals get their food from the plants. Now, अब यही सब जो यही चीज़ों का प्रोसेस है ये। But first of all why do we eat food, ये हमारे, ये हमारे दिमाग में क्वेश्चन आ जाएगा। अब, अब you already know that the energy from food, जो एनर्जी है फूड की, is utilised by the organism, जो कि वो अपनी बॉडी के बहुत सारे फंक्शंस करता है, उसमें यूज होता है, जैसे डाइजेशन, रेस्पिरेशन, एक्सक्रीशन हो गया, और भी बहुत सारे प्रोसेसेस हैं। और फिर यू गेट अ फूड, हम लोग को कहाँ कहाँ से मिलता है? तो एनिमल्स से मिलता है, प्लांट से मिलता है और दोनों से मिलता है। अब एनिमल से कैसे? तो एनिमल से मीट हो गया, क्या हो गया? एनिमल से मीट हो गया, मील मिल्क हो गया, फिर एग्स हो गए, हनी हो गई, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। प्लांट से मेज़ हो गया, वीट हो गया, राइस हो गया, ब्रिंजल हो गया, और भी बहुत सारे, और भी बहुत सारे हैं। Since we all need food, how can we provide food on a large number, food to a large number of people in our country? इसके लिए क्या होता है कि लार्ज स्केल प्रोडक्शन होती है। Food has to be produced on large scale. अब, अब पढ़ते हैं क्या लिखा है। In order to provide food for a large population, regular production, proper management और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फूड होना चाहिए, वो बहुत ज़्यादा नेसेसरी है। अब एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस की बात हो रही है, तो क्या बताया गया है कि दस हज़ार सा-, दस हज़ार बीसी तक तो पीपल नोमैडिक थे, इधर wandering in, wandering in groups करते थे फ्रॉम प्लेस टू प्लेस। किसके लिए? तो फूड, फूड के लिए और शेल्टर के लिए। रॉ फ्रूट्स खाते थे, वेजिटेबल्स और एनिमल्स हंट करते थे। ये सही कहा है। फिर, फिर यहाँ से लेकर टेन थाउजेंड बीसी से एट थाउजेंड तक क्या हुआ कि इन लोग ने, इन लोग ने जानने की कोशिश की। इन लोग, इन लोगों को दो हज़ार साल लग गए पता करने के लिए कि हाँ ये कौन सा क्रॉप है, क्या है। इसके बाद इन लोगों ने सिविलाइजेशन बनाई थी। आप समझ रहे हैं ये आपको कनेक्ट किससे हो रहा है? ये आपका कनेक्ट हो रहा है एंशिएंट इंडिया से, क्लास सिक्स, क्लास सिक्स के NCERT से, हिस्ट्री के। अब later they could cultivate land and produce rice, wheat and other f-, food crops. Thus was born agriculture. Agriculture की फॉर्मेशन ऐसे हुई जब same kind of plants, same kind of plants are cultivated and grown at one place on a large scale. It is called as a crop. Crop क्या होता है? जब एक ही तरीके के प्लांट है। एक मिनट आपको डायग्राम से समझाता हूँ मैं। समझाने के सौ तरीके हैं, उसमें से मैं एक यूज़ कर रहा हूँ। ये आप, ये आपका भुट्टा है। एक मिनट, एक minute, let me just change my pen. ये आपका भुट्टा है, ठीक। ये आप, ये आपके पास लगभग इतना बड़ा लैंड है, इतना बड़ा लैंड है, ठीक। इस पे आपने अब मेज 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 पूरे लैंड पे मेज उगा दिया, तो क्या हो जाएगा? ये मेज की क्रॉप कहलाएगी। क्या कहलाएगी? क्रॉप ऑफ मेज। किसकी, किसकी क्रॉप? मेज की क्रॉप। तो उम्मीद है आप सब समझ गए होंगे ना। ना मूविंग ऑन, Now let's move on. अब यहाँ एक एग्जाम्पल दिया हुआ है। फॉर एग्जाम्पल एक फील्ड है जिसमें क्रॉप ऑफ वीट है। अब इसका मतलब क्या होता है कि सारे प्लांट जो हैं एक फील्ड में वो वीट के हैं। इससे हमें क्या पता चलता है कि ये हमारा लैंड है, इस पे अगर हमने कोई एक ही टाइप की क्रॉप उगा दी पूरे लैंड पे तो ये ये उसी उसी क्रॉप की वो, ये उसी ये उसी प्लांट की क्रॉप बन जाएगी। ना you are not dear no हमें पहले से पता है कि crops are of different types like cereals, vegetables, fruits. ये किस ये किस बेसिस पे क्लासीफाई होते हैं? On the basis of season which in which they grow. अब इंडिया बहुत बड़ी कंट्री है, इसमें क्लाइमेटिक कंडीशंस बहुत अलग अलग हैं। The climatic conditions is like, like temperature, humidity, rainfall vary from one region to another. यानी कि यहाँ रिच डाइवर्सिटी है किस चीज़ की, तो rich diversity of rich diversity of variety of crops है। बहुत से अलग अलग भागों में अलग टाइप के क्रॉप्स उगाए जाते हैं। इसके भले ही इतने अलग अलग टाइप के क्रॉप्स उगाए जाते हैं, लेकिन ब्रॉड ब्रॉड क्रॉप पैटर्न्स, दो ही दो ब्रॉड क्रॉप पैटर्न्स लिए गए हैं। कौन कौन से? तो खरीफ क्रॉप और रबी क्रॉप। तो खरीफ क्रॉप क्या है पहले पढ़ते हैं। अब ये ऐसी क्रॉप है जो रेनी सीजन में उगाई जाती है। कब? रेनी सीजन में, यानी कि इन्हें रेन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। जैसे आपकी पैडी हो गई, मेज़ हो गई, सोयाबीन हो गया, ग्राउंडनट हो गया, कोकोनट हो गया, ये सारी खरीफ क्रॉप है। खरीफ क्रॉप क्या है? रेनी क्रॉप्स हैं। इन्हें बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है। जैसे जैसे आपने अगर कभी गाँव गाँव कहीं गए होंगे तो आपने देखा होगा रेनी सीजन के आसपास एक फील्ड में बहुत ज़्यादा पानी हो जाता है और वहाँ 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 क्या होता है, क्रॉप्स क्रॉप्स को लोग उखाड़ के ट्रांसप्लांट कर रहे होते हैं। वो पैडी क्रॉप्स होती है, वो रेनी सीजन की क्रॉप्स हैं, क्योंकि उन्हें बहुत ज़्यादा पानी चाहिए होता है, तो इसीलिए वो लोग उस उस समय उगाते हैं। अब रबी क्रॉप्स क्या है, तो रबी क्रॉप्स विंटर में उगाई जाती हैं और ये इसका जो टाइम पीरियड है जनवरी अक्टूबर टू मार्च है। कब है? तो जन अक्टूबर टू मार्च जनरली। अब इसके एग्जाम्पल क्या है, तो वीट, ग्राम, पी, मस्टर्ड और लिनसीड। क्या क्या है इसके एग्जाम्पल? तो तो pea, gram, mustard, linseed, wheat. Pulses और वेजिटेबल्स भी समर सीजन के दौरान उगाए जाते हैं।
अब basic practices of crop production, कुछ कुछ प्रैक्टिसेस होती हैं क्रॉप को उगाने के लिए, तो उसके बारे में हमारा चैप्टर का अगला भाग बता रहा है। अब why can paddy not be grown in winter season? Paddy को आप विंटर सीजन में क्यों नहीं उगा सकते? मैंने आपको पहले बताया था। It requires a lot of water, therefore it is only grown in rainy season. This is the main, ये मेन मुद्दा है। क्यों इसे रेनी सीजन में उगाया जाता है? क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा पानी लगता है। एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस सब क्या हैं? तो बहुत सारे एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस होती हैं, तो उन सब उन सब का नाम लिखा है। प्रिपरेशन ऑफ सॉइल, सॉइल को क्या किया जाता है? प्लाउ किया जाता है और टिल किया जाता है। क्या किया जाता है? प्लाउ और टिल। फिर उसमें बीज बोए जाते हैं, सीड्स किसी भी टाइप के, जो जो आपका मन हो। मिन्योर और फर्टिलाइजर उसमें ऐड किया जाता है। फिर फिर उनमें पानी पहुंचाया जाता है। क्या किया जाता है? वाटर पहुंचाया जाता है, वाटर सप्लाई दी जाती है, उनकी वाटरिंग अच्छे से की जाती है। फिर वीडीसाइड्स डाले जाते हैं, वीड से बचाया जाता है इंसेक्ट से। फिर उन्हें काट के स्टोर स्टोर करते हैं लास्ट लास्ट में, आखिरकार वो लोग स्टोरेज तक पहुंचते हैं। तो प्रिपरेशन ऑफ सॉइल में हम लोग मेनली मेनली जो वो यूज़ करते हैं इम्प्लीमेंट्स, वो भी इसमें बताए हैं। A preparation of soil, this is the first step before growing a crop. पहला स्टेप है ये, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सब one of the most important task in agriculture. क्यों है? क्योंकि इससे क्या होता है कि हमारी जो सॉइल है उसमें लूज होता है और उसमें एयर जाती है। इससे क्या होता है कि रूट जो है वो वो पेनिट्रेट कर पाएंगे डीप सॉइल में। The loose soil allows the roots to breathe easily even when they go deep into the soil. यानी कि भले कितना भी अंदर रूट चले जाएं, लेकिन उन्हें अच्छी खासी मात्रा में मिलेगा। क्या मिलेगा? तो हवा मिलेगी। अब देखो क्या लिखा है, लूजेंट सॉइल में क्या होता है कि ग्रोथ होता है किसका? अर्थवॉर्म्स और माइक्रोब्स का जो होते हैं सॉइल में। माइक्रोब्स जैसे कि राइजोबियम हो गया, कौन हो गया? राइजोबियम, आपने इसके बारे में पिछली क्लास में पढ़ा होगा। अब these organisms are friend to farmer. क्यों है फ्रेंड फार्मर के? क्योंकि ये लोग क्या करते हैं कि they father turn turn and loosen the soil and add humus to it, उसमें ह्यूमस दे देते हैं।
अब आप समझ गए होंगे ये लोग फार्मर के फ्रेंड क्यों कहलाते हैं। And this is why they are called, earthworms are called as friends of farmers. Previous class में बताया गया था कि सॉइल में बहुत सारे मिनरल्स होते हैं, जैसे वाटर होता है, एयर होता है और बहुत सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स भी होते हैं। उसके साथ साथ डेड प्लांट्स होते हैं, एनिमल्स होते हैं, वो भी डिकम्पोज हो जाते हैं सॉइल में ऑर्गेनिजम्स के द्वारा। In this way various nutrition held in the dead organisms are released back into the soil. यानी कि जो बाकी जो उनके अंदर जो न्यूट्रिशन होते हैं वो भी जो अब्जॉर्ब हो जाता है कहाँ, तो वो भी प्लांट्स में चला जाता है ना। तो नेक्स्ट पॉइंट हमें क्या बताता है, जो पह-, जो ऊपर के फ्यू सेंटीमीटर्स होते हैं वही जो हैं वही सपोर्ट कर सकते हैं प्लांट ग्रोथ, बाकी की जो है नहीं कर सकते। इसीलिए जो loosen and turning of the soil है क्या करता है, न्यूट्रिशन रिच सॉइल टॉप पे ले आता है और प्लांट उन न्यूट्रिशंस को यूज कर सकता है। अब थस, थस इससे हमें पता चलता है turning and loosening of soil is very important. क्या ये वेरी इंपॉर्टेंट है टर्निंग और क्या इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट है turning and loosening of soil. अब next point, the process of loosening and turning of soil को क्या कहते हैं, टिलिंग या प्लाउइंग। ये किसके मदद से किया जाता है, तो एक प्लाव से। प्लाव किस चीज़ के बने रहते हैं, तो वुड या आयरन। जनरली वो आपको वुड या आयरन के दिखेंगे। तो प्लाव बेसिकली मैं, मैं आपको दिखा देता हूँ प्लाव कैसा दिखता है। वो कुछ ऐसा होता है और आगे ही ऐसा कुछ बना रहता है। इस, वेल जनरली ये आपको, ये आप अगर गूगल करेंगे तो आपको दिख जाएगा, या तो इस बुक में इसकी फ़ोटो होगी, होगी तो मैं आपको दिखाऊंगा। ये ऐसा, ये जो है, ये, ये प्लाव है, लेकिन ये प्लाव जो है ये बुलक कार्ट के पीछे लगाया गया है, इसलिए इसका थोड़ा डिज़ाइन चेंज है। तो plough is somewhat similar to this ना। सॉइल अगर बहुत बहुत ज़्यादा ड्राई हो, it may need watering before ploughing, इसमें, इसमें पानी डालना पड़ेगा। Plough field में have big pieces of soil called crumbs. It is necessary to break these crumbs with a plank. Plank से क्या करते हैं हम लोग, लेवल करते हैं। Field is level.
For sowing, for sowing as well as for irrigation purposes. The leveling of soil is done with the help of a leveler. कभी कभी क्या होता है, इसमें मैन्योर भी ऐड कर दिया जाता है टिलिंग के पहले। मैन्योर से क्या होता है, मैन्योर सॉइल से मिक्स हो जाता है और उसके बाद उसमें वाटर डाल दिया जाता है, जिससे जो है खाद पड़ गई, अब सॉइल ज़्यादा, अब सॉइल अच्छा हो जाएगा। Now moving on, agricultural implements. अभी आपको बताएगा कि कौन-कौन से इम्प्लीमेंट्स हैं, यहाँ कौन-कौन से टूल्स हैं जो यूज़ किए जाते हैं। अब it is सो करने से सीड पहले it is necessary to break soil to the size of grains to get better yield. यानी कि अगर हमें बेटर यील्ड चाहिए, हमें अच्छी यील्ड चाहिए, तो हमें जो सॉइल है उसे बहुत छोटा-छोटा ब्रेक करना पड़ेगा। कितना? To the size of grains. अब इसके लिए बहुत सारे टूल्स यूज़ कर किए जाते हैं, लेकिन जो मेन टूल यूज़ है, यूज़ किए जाते हैं इस, इस पर्पस के लिए, वो है प्लाव हो, कल्टीवेटर हो, वगैरह वगैरह। अब इनके बारे में चलिए पढ़ते हैं। प्लाव, प्लाव क्या है? एंशिएंट टाइम से इसका यूज़ हुआ जा आ रहा है। किसके लिए? तो टिलिंग ऑफ द सॉइल के लिए। Adding fertilizers to the soil, removing weeds, scraping of soil, इन सब कामों के लिए यूज़ किया जाता है। इसे क्या होता है कि इसे बनाया जाता है वुड से, और इसे खींचते कौन है? अ पेयर ऑफ बुल्स या दूसरे एनिमल्स जो इसे खींच सकें। इसके आगे की तरफ, इसके आगे की तरफ जो है एक स्ट्रॉन्ग ट्रायंगुलर आयरन स्ट्रिप होता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं? प्लाव शेयर कहते हैं। क्या कहते हैं? Ploughshare. The main part of the plough is a long log of wood which is called the plough shaft. क्या होता है? Plough shaft. This is a handle at one end of the shaft. There is a handle at one end of the shaft. इनमें मैं आपको दिखा देता हूँ, ये डायग्राम दिया गया है आपको। अब ये जो है ये आपका प्लाव शेयर है। This is a ploughshare जो ये ज़मीन के अंदर है। ये वाला, ये, ये वाला रीजन जो है ये प्लाव शेयर है। ये जो है ये, ये आपका प्लाव शाफ्ट है। क्या है ये? प्लाव शाफ्ट है। बाकी ये जो है, ये वाला जो लॉग इन दोनों के पीछे लगी हुई है, इसे हम लोग कहते हैं बीम। तो इस डायग्राम के मदद से आप समझ गए होंगे। इसके लिए एनिमल यूज़ किया जा रहा है। क्या यूज़ किया जा रहा है? तो एनिमल। आजकल वुड की जगह तो आयरन यूज़ किया जा रहा है ज़्यादातर। एक सिंपल टूल है जिसे वीड्स रिमूव करने के लिए बनाया गया है और सॉइल को लूज करने के लिए बनाया गया है। क्या है तो ये? तो ये हो है। It has a long rod of wood और iron, a strong broad and bent plate of iron fixed to one of its end. अब इसके बारे में आ, आगे भी पढ़ाया जाएगा नेक्स्ट नेक्स्ट पेज। तो ये है आपका एक हो, ये ये जो है ये आपका हो है। यहाँ पकड़ोगे यहाँ से यहाँ ये बेंट प्लेट है आपकी, ये आपका एक रॉड है, ये आपकी बीम्स है। अब ये ब्लेड की तरह काम करता है और इसे कौन पुल करता है? तो एनिमल्स पुल करते हैं। अब एक एक्टिविटी दी गई है, आप करना चाहें तो कर सकते हैं। एक बीकर लीजिएगा, उसमें आधा आधा कप या आधा आधा बीकर पानी डाल दिया, पाल दी, डाल दीजिएगा। अब उसमें एक मुट्ठी वीट के सीड्स डाल के अच्छे से मिला देना, थोड़ी देर रुक जाना, फिर जो जो मिलता है वो ऑब्जर्व करना। कल्टीवेटर, कल्टीवेटर क्या होता है कि ये जो है ये आपका ये पीछे, this is a cultivator, आजकल बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है। It is an implement very much you can say. ये चीज़ आपकी ट्रा-, ये ट्रैक्टर्स के पीछे बांध कर आदमी ट्रैक्टर चलाता है, पीछे से प्लाव करती रहती है आपकी ज़मीन को, ये पूरे ज़मीन को प्लाव कर देती है। Now let's move on to sowing. अब सोइंग बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि ये, ये जब तक नहीं करोगे तब तक आप, आपका क्रॉप ही नहीं उगेगा। अब ये सब करने से पहले, ये सब करने से पहले आपको क्या करना है, आपको क्वालिटी जांचनी है कि हाँ आपके सीड की क्वालिटी कौन सी है। गुड क्वालिटी के सीड्स क्या होते हैं तो क्लीन होते हैं और हेल्दी होते हैं। तो इसे, इसे वेरीफाई करने का, इसे वेरीफाई करने का एक तरीका होता है।
तो इसका, इससे करने का जो तरीका रहता है, जो ये एक्टिविटी दी है, इसे जब करेंगे तो पता चल जाएगा। तो क्या होगा, अब कुछ अब कुछ सीड्स में पानी में फ्लोट करने लगेंगे। ये would those be lighter और heavier than those which sink, यानी कि कुछ उसमें सिंक भी करेंगे और कुछ उसमें ऊपर भी आ जाएँगे। अब जो डैमेज सीड्स होंगे, जो ख़राब होंगे, वो ऊपर आ जाएँगे और फ्लोट करने लगेंगे। इसका मतलब ये सीड ख़राब है। और जो नीचे डूब जाएँगे वो अच्छे हैं, हेल्दी हैं। ये ऐसे आप, ऐसे आप उन्हें सेपरेट करते हो। गुड हेल्दी सीड्स को गंदे वाले सीड्स से, डैमेज वन से ऐसे सेपरेट किया जाता है। अब इससे पहले कि हम लोग सो करें, हमें एक इम्पोर्टेंट टास्क रहता है कि हम लोग, हम लोग को जान, हमें पता रहना चाहिए कि हम लोग को कौन सा टूल यूज़ करना है। तो देखो, दो टाइप के टूल होते हैं। एक तो ये होता है, तो ये होता है, ये इसमें क्या होता है कि ये फनल है, ये फनल, इस फनल से जो है आपका सीड डाला जाता है, सीड यहाँ पहुँच जाता है। और फिर क्या होता है कि ये जो बुलक है पहले से चलता है, वहाँ जहाँ जहाँ ये प्लाव कर देता है वहाँ ये लोग सीड डाल देते हैं। इसे क्या होता है, अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन होता है। ये ट्रेडिशनल मेथड है, इसके बहुत सारे डिसएडवांटेजेस हैं। ना जो नया मेथड है सीड ड्रिल, इसमें क्या होता है, इसमें होता है क्या है कि ये एक मशीन होती है, मशीन होती क्या करती है, ट्रैक्टर्स के हेल्प से यूज़ की जाती है। टूल शो द टूल्स क्या करते हैं, शो कर देते हैं सीड्स, और वो भी यूनिफॉर्म एंड प्रॉपर डिस्टेंसेस पे, और वो भी प्रॉपर डेप्थ पे। ये भी इंश्योर कर देते हैं कि हाँ सीड आपका कवर हो चुका है सोई के बाद। इससे क्या होता है कि जो डैमेज करते हैं बर्ड्स उससे बच जाता है। इससे क्या होता है कि आपका पैसा बच जाता है और आपका लेबर, लेबर कम लगता है। अब, अब ये बूझो करके लड़का है, बड़ा अजीब है, हर बात पे इसके क्वेश्चन निकल आते हैं। इसने एक और क्वेश्चन पूछा है, मेरे स्कूल के पास, ये जो इसका स्कूल है, इसके स्कूल के पास एक नर्सरी है। क्या है उस नर्सरी में जो है प्लांट जो है छोटे छोटे बैग्स में रखे गए हैं। अब ये इसका क्वेश्चन है, ये ऐसे क्यों रखे गए हैं? क्वेश्चन तो इस बार सही किया हो।
अब सीड्स ऑफ फ्यू प्लांट्स, कुछ प्लांट्स के जो सीड हैं सच एज पैडी, उन्हें नर्सरी में पहले नर्सरी में पहले उगाया जाता है ताकि उनका ताकि उन, उनके फील्ड बच जाए, ताकि उन्हें फील्ड में ज़्यादा टाइम ना लगे। और जब वो प्लांटलेट्स बन जाते हैं उन्हें ट्रांसप्लांट कर दिया जाता है फील्ड में मैनुअली। कुछ फॉरेस्ट प्लांट्स, फ्लावरिंग प्लांट्स और, और भी बहुत सारी चीज़ें आर ग्रोन इन नर्सरीज। अब क्या होता है कि ये तो मैंने बीच का पढ़ दिया, जो हम, हम लोग सीड ड्रिल पे था तो सीड ड्रिल में जो है इक्वल डिस्टेंसेस में था, और जो अप्रोप्रिएट डिस्टेंस है इससे क्या होता है कि over crowding, crowding of seeds बच जाती है। इससे क्या होता है कि सारे प्लांट्स को इक्वल सनलाइट वाटर मिलता है। Sometimes a few plants have to be removed to prevent overcrowding. अगर हम, अगर हम लोग ने गलत ढंग से लगाया तो ये होना पड़े, ये हो जा का ना। एडिंग मेन्योर क्या करते हैं तो हम लोग मेन्योर और फर्टिलाइजर्स डालते हैं। अब क्या है कि जो मेन्योर है वह, वह नेचुरल है, फर्टिलाइजर्स जो है केमिकल हैं। तो फर्टिलाइजर्स के कुछ साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, हालाँकि ये लोग जल्दी at the quickest way I can say known to me, the quickest way known to me है फर्टिलाइजर्स डाल देना। और जो मेन्योर है वो थोड़ा स्लो है, स्लोअर देन दिस, फर्टिलाइजर से स्लो है। I saw a healthy crop growing in a farm, in the neighbor, neighboring farm. The plants are weak. Why do some plants grow better than others? ये इसका क्वेश्चन है, फिर से क्वेश्चन पूछ रहा है। अब क्या करता है कि सॉइल जो है वो क्रॉप को न्यूट्रिशंस पहुंचाता है। न्यूट्रिशंस क्या है? एसेंशियल है for the growth of plants. कुछ एरियाज में farmer grow crop after crop in the same field. The field is never left uncultivated या फैलो, यानी कि उसे कभी भी अनकल्टिवेटेड ये खाली नहीं छोड़ा जाता था।
तो इसकी वजह से क्या हुआ, सारे न्यूट्रिशंस ख़त्म हो जाते थे, सॉइल, सॉइल की क्वालिटी पुअर हो जाती थी कुछ न्यूट्रिशंस में। इसकी वजह से क्या करते हैं फार्मर्स, उसमें मैन्योर डालते हैं ताकि उनकी जो सॉइल है वो रिप्लेनिश हो जाए न्यूट्रिशंस से। This process is called manuring. In, uh, improper or insufficient manuring result in weak plants. Manure is an organic substance, जैसा कि मैंने आपको बताया था, obtained from the decomposition of plants and animal waste. Farmers dump plants and animal waste in pits at open places and allow it to de- decompose. The decomposition is caused by some microorganisms. The decomposed matter is used as organic manure. हम लोग वर्मिंग कंपोस्टिंग के बारे में क्लास सिक्स में पढ़ा था ना। ये एक्टिविटी है, मैं एक्टिविटी पे इतना ध्यान नहीं दूँगा क्योंकि मैं आपको यहाँ पढ़ाने आया हूँ ना। फर्टिलाइजर्स जो है सब केमिकल सब्सटेंस हैं which are rich in particular nutrients, वो किसी पर्टिकुलर न्यूट्रिएंट्स में ही होते हैं, रिच होते हैं। This are produce in factory. कुछ यहाँ एग्जांपल दिए गए हैं, urea, ammonium sulphate, super phosphate, potash, NPK यानी कि नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। इससे क्या होता है, उन्हें बेटर यील्ड मिलती है फार्मर्स को। किस किस चीज़ की बेटर यील्ड मिलती है, तो वीट, पैडी और मेज की। बट ज़्यादा अगर फर्टिलाइजर्स डाल देते हैं तो क्या होता है, soil, the use of fertilizers has made, excessive use has made the soil less fertile, यानी कि एक्सेसिव यूज हम सॉइल को लेस फर्टाइल बना सकता है। फर्टिलाइजर से वाटर पोल्यूशन होती है। इससे हम लोग फर्टिलाइजर्स यूज़ करें, इससे अच्छा हम लोग अपने लैंड को अनकल्टिवेटेड या फैलो रख दें बिटवीन टू क्रॉप्स, या तो उसमें ऑर्गेनिक मैन्योर डालें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
The use of manure improves the soil texture as well as its water retaining capacity. It replenishes the soil with all the nutrients. अब इसके, अब इससे क्या होगा, तो एक और तरीका होता है इसे वापस रिप्लेनिश करने का। It is called as the soil rotation. इसमें क्या होता है कि हम लोग क्या करेंगे कि पहले तो कोई भी एक क्रॉप डाल दो जो आपको आपकी मर्जी का हो, फिर क्या करो लेग्यूमिनस डाल दो सच एज फॉडर, यानी कि कोई भी लेग्यूमिनस प्लांट डाल दो। लेग्यूमिनस प्लांट क्या करता है तो नाइट्रोजन वापस ले आता है। किसकी मदद से, तो राइजोबियम बैक्टीरिया जो क्या करता है नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को नाइट्रेट में बदलता है। यहाँ कुछ, यहाँ कुछ डिफरेंसेस हैं और एडवांटेजेस हैं। इरिगेशंस ये क्या होता है, तो, तो अगर हमें अपने लैंड पे या तो अपने फार्म पे अगर हमें पानी पहुंचाना है तो हम लोग कुछ चीज़ें यूज़ करते हैं। ये चीज़ें यूज़ करते हैं इनसे हम लोग क्या करते हैं तो इरिगेशन करते हैं, हमें, हम लोग वहाँ पानी पहुँचाते हैं। प्लांट में 90% वाटर रहता है, इसके पानी के बिना जर्मिनेशन ऑफ सीड नहीं हो सकती, क्योंकि germination of seed doesn't take place in dry conditions. Nutritions जो होते हैं पानी में वो प्लांट अपने में ले लेता है। पानी प्लांट को फ्रॉस्ट और हॉट करंट्स, एयर करंट से बचाता है। To maintain the moisture of soil for healthy growth, yields have to be watered regularly. और ये जो, यही जो है supply of water to crops at different intervals is called irrigation. What is it? यानी कि पानी जो है, पानी अगर आप क्रॉप्स को सप्लाई कर रहे हो कुछ कुछ समय के बाद डिफरेंट इंटरवल्स पे, तो ये क्या कहलाएगा, ये आपका इरिगेशन कहलाएगा। क्या कहलाएगा, irrigation. Time and frequency of irrigation varies from crop to crop, soil to soil and season to season. जैसे कि समर सीजन में frequency of water is high और could be due to increased rate of evaporation of water from soil and leaves.
I'm very careful here this about watering the plants. Last summer my plants dried up and died. अब नीचे सोर्सेज बताए गए हैं इरिगेशन के। तो क्या क्या सोर्सेज हैं? तो wells, tube wells, ponds, lakes, rivers, dams और कैनाल्स, ये सारे क्या हैं? तो हमारे सोर्सेज हैं। इसके बाद बता, इसके बाद ट्रेडिशनल मेथड्स ऑफ इरिगेशन। तो इरिगेशन के कुछ मेथड्स होते हैं, जैसे कि ये हो गया मोट। मोट में क्या होता है, हम लोग वहाँ से पानी निकालते हैं नल वहाँ से वेल में से, और फिर यह पॉट उठा के जो भी इसके हाथ में है उठा के ऐसे उल्टा देते हैं, जिससे क्या होता है ये हमारा पानी जो है हमारे लैंड तक पहुँच जाता है। नेक्स्ट मेथड जो है चेन पंप है। चेन पंप में क्या होता है, तो एक रस्सी ऐसे लगा दी जाती है बाल्टी से। ये बाल्टी क्या करती है, तो पानी गिराती है नीचे, जिससे क्या होता है ये पानी हमारे लैंड तक पहुँच जाता है। यहाँ से पानी आता है, यहाँ से गिर जाता है। This is the chain pump system. Next वाला देखते हैं, ये ढेकली है, ढेकली सिस्टम है। इसमें क्या होता है, तो जो वेल है इसमें से, इसमें क्या है, बकेट डाली जाती है। बकेट डालते हैं तो उठाने के लिए ये पत्थर यहाँ बाँध दिया जाता है। फिर जब तक हम लोग पानी गिराते हैं तब तक ये ऊपर आ जाता है। फिर हम लोग यहाँ से डालते हैं तो ये फिर इसमें ये फिर हम लोग इसमें बाँध देते हैं, फिर ये नीचे जाता है, फिर पानी लेके आता है। ऐसे करके हम लोग पूरा लैंड वो कर देते हैं। लेकिन इससे क्या होता है, बहुत ज़्यादा लेबर लगता है। एक और तरीका है रा, राहट लीवर सिस्टम। इसमें क्या होता है, जो ये जो है बैल, ये घूम घूम के घूम घूम के क्या करता है, पावर देता है और यहाँ से यहाँ से हमारे खेत में पानी जाता है। So this is what happens. Modern methods of irrigation आ गए हैं अब। कौन कौन से, तो स्प्रिंकलर सिस्टम। इसमें क्या होता है, क्या अगर आप स्कूल जाते हो, आप स्कूल जाते होगे ऑब्वियसली, अभी तो नहीं, पहले जब लॉकडाउन खुला होता तो हुआ होता था तो जाते थे, जब आपका स्कूल चल रहा था, तो उसमें आपने क्या देखा होगा कि वहाँ जो गार्डन है, जो गार्डन है आपका, वहाँ छोटे छोटे स्प्रिंकलर्स लगे रहते थे, ऐसे ऐसे स्प्रिंकलर्स लगे रहते थे। तो क्या करते थे, पानी पूरे लैंड पे बारिश की तरह डालते थे। इससे क्या होता था कि डायरेक्ट डायरेक्ट रूट्स में उनके जाता था पानी और ज़्यादा पानी वेस्ट नहीं होता था। इस और ये इफ़ेक्टिव है और ये बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव भी है। नेक्स्ट is drip system. इसमें क्या होता है कि ये मैं एक और डायग्राम बना के आपको दिखाता हूँ ये चीज़।
मैं एक मिनट आपको डायग्राम बना रहा, दिखा रहा। ये ये आपके क्रॉप है। एक मिनट आपको थोड़ा कलर चेंज करके दिखाता हूँ। ये आपके ये आपके क्रॉप है, ठीक। फिर आपने क्या किया कि आपने एक पाइप ली, क्या किया आपने एक पाइप ली और यहाँ बिछा दी। फिर उसमें, फिर उसने, उसमें आपने क्या किया कि छोटे छोटे होल मार दिए, छोटे छोटे होल मार दिए। इससे क्या हुआ कि जो पानी है डायरेक्ट आके इनके रूट्स में गिरा, डायरेक्ट आके इनके रूट्स में गिरा। इससे जो है इफेक्टिव वे भी आपका ज़्यादा पानी भी वेस्ट नहीं हुआ। तो ये एक सिस्टम है ड्रिप सिस्टम। आप protection of weeds, protection from weeds यानी कि क्या होता है, क्या होता है कि आपका जो फील्ड है, आपका जो फील्ड है उसमें क्या होगा कि कुछ अनवांटेड प्लांट्स भी होते हैं, आपने देखा होगा ऐसे छोटे-छोटे आसपास हो जाते हैं, तो उन्हें, उन्हें दो तरीक़ों से काट दिया जाता है। सबसे पहले तो ऐसे खुरपी लाते हैं, खुरपी से क्या करते हैं, ये सिकल कह सकते हैं या सी शेप, सी शेप का होता है, सिकल से इसे काट देते हैं, और नहीं तो वीडीसाइड्स डाल देते हैं जिसकी वजह से मर जाते हैं। अब undesirable plants are called weeds, ये हमें बताता है। ये स्प्रे मार के हम लोग उन्हें मार सकते हैं, और नहीं तो हम लोग उन्हें तो ये जो स्प्रे है इसे वीडीसाइड्स कहते हैं। वीडीसाइड्स जैसे कि टू फोर डी और बाकी विद द हेल्प ऑफ खुरपी। सीड ड्रिल भी आप यूज़ कर सकते हो। हार्वेस्टिंग यानी कि जब आपका क्रॉप बन के तैयार हो जाता है, जब आपका क्रॉप मेच्योर हो जाता है, तो आप क्या करते हो कि आप उसे काट देते हो। You cut it down with a sickle, आप उसे खुरपी से काट देते हो। फिर आ, जो काटना है खुरपी से इसे हार्वेस्टिंग कहते हैं। हार्वेस्टिंग के बाद, हार्वेस्टिंग के बाद आप क्या करते हो, इस, इसकी थ्रेशिंग करते हो। आप, आप जो है ये आप, ये आपका वीट का प्लांट है, एक मिनट, आपको ऐसे समझ नहीं आएगा, मैं थोड़ा अच्छे से समझा रहा हूँ। ओके, ये, ये आपका वीट का प्लांट है। तो क्या होता है कि विमेन, विमेन क्या करती हैं, इसे स्लैब पे एक बड़े से, या वुमेन या मैन, मोस्टली विलेज में वुमेन ही करती हैं। तो क्या होता है, पटक पटक कर, पटक पटक कर इसे इसके स्टॉक से अलग कर लेते हैं। स्टॉक यानी कि ये वाला हिस्सा, ये वाला जो हिस्सा है रहता है जिस, जो डंडी, उसे स्टॉक कहते हैं, उसे अलग कर दिया जाता है।
तो दिस प्रोसेस या काल्फ कह सकते हैं, this process is called threshing. या आप इससे कर सकते हो, नहीं तो कंबाइन थ्रेशर से कर सकते हो। अब लास्ट जो रहता है तो स्टोरेज रहता है। अब कोई अगर आपने इसे अच्छे से स्टोर नहीं किया तो ये आपका ख़राब हो जाएगा और आपकी सार, सा, सारी मेहनत पानी में। तो ये किस किस चीज़ से सेफ होना चाहिए? तो मॉइस्चर से, इंसेक्ट से, रैट से, माइक्रो ऑर्गेनिज्म से। फ्रेश जो क्रॉप होते हैं उनके पास ज़्यादा मॉइस्चर होता है। अगर आप freshly harvested grains without without बिना वो ड्राई किए स्टोर कर दोगे तो क्या होगा, तो इस, वो स्पॉइल्ड हो जाएगा और उससे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स उस पर अटैक कर देंगे, तो इसकी वजह से आपकी पूरी मेहनत पानी में डूब जाएगी। तो इसीलिए फार्मर्स को अच्छे से इसे स्टोर करना पड़ता है सोच समझ के। तो, तो यहाँ हमारा चैप्टर ख़त्म हो गया। और इसके साथ इसके साथ मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ, जो एनिमल हस्बेंड्री है। अब एनिमल हस्बेंड्री हमारी क्या है, तो क्या होता है, जो एक मिनट, एक मिनट, जो हमारे एनिमल्स हैं, जो हमारे एनिमल्स हैं, क्या है हमारे एनिमल्स, उन्हें हम लोग क्या करते हैं, अपने पास रखते हैं, उन्हें प्रोवाइड करते हैं खाना पीना और, और उन्हें वो देते हैं, शेड देते हैं। तो ये हमारी एनिमल हस्बेंड्री कहलाता है, जहाँ हम लोग उनका पालन पोषण करते हैं। तो thank you for watching this session, hope you liked it, and if you do please share, share our video, and until then I'll see you in my next video. But before I end this video, I want you all to please subscribe to my channel. Hope you like the video. Thank you and bye bye.